हेलो एवरीवन, आपका बहुत बहुत स्वागत है इस स्पेशल सेशन में जिसमें हम लोग बात करने वाले हैं UPSC official update regarding the exam schedule के बारे में। जो यूपीएससी का शेड्यूल आज आपका पे फॉर्म आने वाला था यूपीएससी रिलेटेड, जो कि आपका सिविल सर्विसेज का फॉर्म था इस बार का आपका, वो थोड़ा सा डिले हो गया है। डिले होने का कारण जान लीजिए, डिले होने का कारण क्या रहा यहाँ पर, सिंपल सी बात है, आपकी जो न्यूज़ चल रही है यहाँ पर कोविड नाइन्टीन की वजह से जो एक यहाँ पर प्ली डाली गई थी कैंडिडेट की तरफ से कि उनकी तैयारी इस बार कोविड की वजह से अच्छी नहीं हो पाई, 2020 का अटेम्प्ट वो अच्छे से नहीं दे पाए अक्टूबर का अटेम्प्ट। तो सरकार ने यहाँ पर एक जो मूव लिया है, अपना अपना जो मूव दिखाया है सुप्रीम कोर्ट में, सुप्रीम कोर्ट ने गवर्नमेंट से क्वेश्चन पूछा तो वहां से attorney general and solicitor general जो गवर्नमेंट को लीड कर रहे हैं, उन्होंने यहाँ पे एक सोल्यूशन दिया है कि हम उन बच्चों को मौका दे सकते हैं जो बच्चे यहाँ पर यूपीएससी के एग्जामिनेशन में लास्ट ईयर अपीयर हुए थे, जिनके अटेम्प्ट खत्म हो गए हैं और प्लस उनकी एज अभी तक 32 क्रॉस नहीं की। जैसे आपको पता होगा जनरल कैंडिडेट के लिए मिनिमम एज आपकी मैक्सिमम एज 32 है। मतलब जो बच्चे जनरल हो या किसी भी कैटेगरी हो जिनकी अभी एज बची हुई है, हमने एक एग्जांपल के तौर पे आपको जनरल बताया यहाँ पर, आप अगर रिस्पेक्टेड किसी कैटेगरी के हैं, चाहे आपका ओबीसी कैटेगरी हो, एससी एसटी या फिजिकल हैंडीकैप, किसी भी कैटेगरी में बिलोंग करते हो, उस कैटेगरी की अगर आपकी एज अभी ओवर नहीं हुई है तब आप वो अटेम्प्ट दे सकते हैं। इस पर कैंडिडेट का फिर से रहा कि अगर हम एज, केवल एज को भी क्यों रिस्ट्रिक्ट कर रहे हैं, हम अभी एज को भी यहाँ पर रिलैक्सेशन देना चाहिए। अगर हम अटेम्प्ट दे रहे हैं किसी बंदे को जिसका अटेम्प्ट खत्म हो चुका है, उसके अलावा उसको हम एज का रिलैक्सेशन भी देना चाहिए। कुछ बच्चों ने जिनके एज ओवर हो गई है और अटेम्प्ट भी खत्म हो गया, तो अटेम्प्ट का तो रिलैक्सेशन गवर्नमेंट दे रही है, लेकिन एज का रिलैक्सेशन नहीं दे रही, इसलिए वो अपने अटेम्प्ट नहीं दे पाएंगे इस बार। इसके ऊपर आज कोर्ट ने अपना जो अपना डिसीजन है वो पेंडिंग रखा है और जल्दी पेंडिंग, और कोर्ट ने भी बोल रखा है जब तक कोई डिसीजन नहीं आएगा नोटिफिकेशन को थोड़ा सा होल्ड करके रखना है, इसको आगे भी नोटिफिकेशन इसका रिजेक्ट नहीं करना है। तो आप सभी लोग जो लोग यूपीएससी का एग्जाम देने वाले हैं और जो इस बार एग्जामिनेशन के वेट कर रहे थे नोटिफिकेशन का, उनके लिए बता दूं कि ये अपडेट आपके सामने आ गई। अब सबसे पहले जान लीजिए, जो लोग नए हैं वो जानना चाह रहे होंगे सर क्वालिफिकेशन क्या होगी। देखिए, जो पहले है एलिजिबिलिटी पे कोई काम नहीं किया गया है, एज it is रहेगी। बस केवल एक ही बात है जिस पे थोड़ा डिले होने के चांसेस हैं, शायद आज वर्डिक्ट आने के बाद आपको फैसला आने के बाद आज शाम तक आ भी जाए, लेकिन आज डेट थी, आज आई नहीं। आज के भी द हिंदू के पेपर में आपने देखा होगा न्यूज़ रही है। अब देखिए बात करते हैं यहाँ पर जो आपका कंडक्ट कराती है एग्जामिनेशन, वो संघ लोक सेवा आयोग है, जो कि एक बॉडी जो एग्जामिनेशन कंडक्ट कराएगी आपके सिविल सर्विसेज का एग्जाम कंडक्ट कराती है एवरी ईयर। और यहाँ पर उन्होंने गवर्नमेंट ने उसकी तरफ से अपना डिसीजन दिया है, कोर्ट ने उसको डिसीजन को भी अपने, आ, अपने फैसले को नहीं सुनाया। तो फैसला जो नहीं सुनाया गया उसको देखते हुए अभी क्या फैसला हो सकता है, कोर्ट क्या बताता है। कोर्ट अगर अटेम्प्ट को भी रिलैक्सेशन देने की बात करने के साथ साथ एज को भी रिलैक्सेशन करता है तो बाद में नोटिफिकेशन चेंज करना पड़ सकता है, इसलिए नोटिफिकेशन को थोड़ा देर के लिए या थोड़े दिनों के लिए होल्ड किया जाएगा जब तक वर्डिक्ट नहीं आ सकता। अगर आज डिसीजन आ गया तो आज भी आपका नोटिफिकेशन आ पाएगा, अगर जिस दिन नोटिफिकेशन आएगा उस दिन वो फैसला क्लियर होगा, क्योंकि नोटिफिकेशन आउट होने के बाद चेंजेस करने के लिए काफ़ी लंबा प्रोसीजर हो जाएगा वो।
अब बात करते हैं यहाँ दूसरी बात की क्या होता है, कौन कौन से लोग देते हैं। बहुत सारी चीज़ें, एग्जामिनेशन ही ऐसा है सिविल सर्विस का, हर एक फील्ड के लोग देते हैं। कुछ लोग आईटी के लोग होते हैं, आपने देखा होगा कई बार जब एग्जामिनेशन रिजल्ट निकलता है यूपीएससी का तो आप सुनने को मिलता है कि कोई आईआईटी का प्रोफेशनल था जिन्होंने कई साल नौकरियां की फॉरेन में, कई बड़ी कंपनियों में, कई बड़े पैकेज वाले लोग हैं जिन्होंने अपने पैकेज छोड़ के तैयारी शुरू की, वो लोग यहाँ पे सेलेक्ट हो गए। अलग अलग डिपार्टमेंट्स के, अलग अलग गवर्नमेंट डिपार्टमेंट में, अलग अलग स्टेट गवर्नमेंट के डिपार्टमेंट से चुने हुए लोग यहाँ पे आते हैं। उस तरह से एक एग्जामिनेशन को कंडक्ट कराते हैं और भारत का सबसे प्रेस्टीजियस आपका एग्जामिनेशन है, जिसके बारे में आप जानते हैं इससे बेहतर एग्जामिनेशन अपनी जो कहते हैं गवर्नमेंट जॉब में भी अपनी सुपर सुप्रीम पावर के साथ आप यहाँ पर इनरोल हो सकते हैं और एडमिनिस्ट्रेशन से लेकर पुलिस सर्विसेज से लेकर एलाइड सर्विसेज में भी जा सकते हैं आप, जहाँ भी आपको जिस डिपार्टमेंट में जिस तरह के आपके लोकेशन आपके as per marks as per preference आपको दी जाएगी। अब बात करते हैं यहाँ पर एग्जामिनेशन क्या होता है, इसका एलिजिबिलिटी क्या होती है आईएएस की। तो देखेंगे एलिजिबिलिटी क्या होगी। जो जनरल कैटेगरी मेंबर्स होते हैं उनके लिए देखो कैटेगरी मैंने यहाँ पे दिखाई दी है, आपको देख सकते हैं। जनरल कैटेगरी मेंबर जो होंगे उनकी एज है 32 ईयर्स और अटेम्प्ट मैक्सिमम दिए गए हैं 6। और यहाँ पर ओबीसी का देखेंगे मैक्सिमम एज 35 है और अटेम्प्ट दिए गए हैं 9। और एससी एसटी की बात करेंगे तो एज 37, आपका एज मैक्सिमम एज 37 है और जब तक एज खत्म ना हो जाए तब तक अटेम्प्ट खत्म नहीं होंगे, ये बात बिल्कुल कंफर्म की गई है। दूसरा कहा गया है मैक्सिमम एज की बात करें, डिसेबिलिटी की बात करें यहाँ पर, तो जो लोग डिसेबल हैं उनकी एज है मैक्सिमम 42 और उनका भी है जब तक एज खत्म नहीं हो जाएगी तब तक उनके अटेम्प्ट खत्म नहीं होंगे। ये बात वहां पर बिल्कुल सीधे सिंपल सिंपल कही गई। एलिजिबिलिटी बिल्कुल शॉर्ट में आप समझ सकते हैं इसको। अब बात करते हैं पैटर्न क्या होगा एग्जामिनेशन का। बहुत सिंपल सी बात है, एग्जामिनेशन पैटर्न जो होता है आपका प्रीलिम्स होता है, मेंस होगा और फिर इंटरव्यू, तीन पैटर्न होते हैं, थ्री स्टेजेस में एग्जाम आपके कंडक्ट कराए जाते हैं। सिंपल सी नॉलेज आपको बता देते हैं जो लोग इजीली जान सकते हैं। आपका जीएस का पेपर होगा सिंपल, आपका एक प्री का प्रीलिम्स एग्जामिनेशन कंडक्ट कराया जाता है जिसमें सभी लोग आपके शामिल होते हैं, जिसमें दो पेपर होंगे, एक पेपर होगा जनरल स्टडीज़ का और सेकंड पेपर होगा आपका सी सैट का। जो लोग सी सैट क्वालिफाइंग होता है 33% मार्क्स के साथ आपको लाने होते हैं मिनिमम, इसके मार्क्स काउंट नहीं किए जाएंगे, मतलब ये जो आप करेंगे इसके मार्क्स आपको काउंट वहाँ पर नहीं किए जाएंगे। और जीएस का पेपर जो होगा इसके मार्क्स ही काउंट होते हैं मेरिट लिस्ट बनाने में, क्योंकि देखा गया कि जो इसके मार्क्स होंगे वही आपके काउंट करके आपको आगे फॉरवर्ड किए जाएंगे। और 200 मार्क्स का होता है प्रीलिम्स इसमें और 200 मार्क्स का होता है ये। इसमें होते हैं 80 क्वेश्चंस, इसमें होते हैं आपके 100 क्वेश्चंस। तो आप देख सकते हैं यहाँ पर जो आपका पूरा का पूरा सिलेबस है, अगर आप पेपर देने जा रहे हैं यूपीएससी का इस बार तैयारी कर रहे हैं तो आप यूपीएससी के सबसे पहले जो लोग यहाँ पर दे रहे हैं वो अपना सिलेबस देख सकते हैं, एग्जाम पैटर्न देख सकते हैं कि एग्जाम पैटर्न उनका क्या-क्या होता है और उस चीज़ के अकॉर्डिंग तैयारी शुरू कर सकते हैं। और जो लोग यहाँ पर तैयारी कर रहे होंगे आई होप उनको पूरी तरीके से एग्जाम पैटर्न उनको पता भी होगा और वो दे भी रहे होंगे एग्जाम को उसी तरीके से, ठीक है।
तो ये आपका होता है प्रीलिम्स में। दूसरा आते हैं मेंस की बात करते हैं। मेंस में जो आपका बात करेंगे, मेंस होगा जब प्रीलिम्स में क्वालिफाई हो जाने के बाद आपको मेंस के लिए आगे भेजा जाता है और मेंस में जाने के बाद आप क्या होते हैं, आपके पेपर एग्जामिनेशन जो कंडक्ट कराया जाता है मेंस एग्जामिनेशन, तो वहाँ पे देखेंगे मेंस में क्या क्या होगा। तो देखिए ये मार्क्स जो हमने बताया, ये मार्क्स आपके होते हैं टू हंड्रेड मार्क्स और क्वेश्चन नंबर होते हैं एमसीक्यू होते हैं हंड्रेड, इसके मार्क्स ही कंसीडर होते हैं और सेकंड पेपर क्वालिफाइंग होता है सीसेट का, ये जानते रहेगा। अब बात करते हैं मेंस एग्जामिनेशन की। मेंस एग्जामिनेशन में आपको मैं समझा दूं मेंस में क्या होगा। मेंस में आपका एक कंपलसरी इंडियन लैंग्वेज होगी, तीन घंटे का पेपर होगा, तीन सौ नंबर इसके होंगे। जो पेपर रखा जाएगा थ्री हंड्रेड मार्क्स का होगा, कंपलसरी एक लैंग्वेज होगी थ्री हंड्रेड मार्क्स का और तीन घंटे के लिए पेपर ये आपका कंडक्ट कराया जाएगा। दूसरा कहा जाएगा इंग्लिश होगी, यहाँ पर इंग्लिश में बात करेंगे तो इंग्लिश का पेपर जो होगा वो भी तीन सौ मार्क्स का होगा, तीन घंटे का पेपर होगा, ये भी तीन घंटे का पेपर होता है। फिर आपका एक पेपर होता है एसए का पेपर होता है। एसए के पेपर में क्या होगा, एसए के पेपर जो होगा तीन घंटे का होगा, इसमें टू हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स का एसए होता है तीन घंटे का। और अगर हम आगे बात करें तो जीएस के चार पेपर होंगे, जीएस वन से लेकर फोर तक पेपर होगा और हर पेपर टू हंड्रेड फिफ्टी मार्क्स का होता है, ये जानते रहिएगा दो सौ पचास, दो सौ पचास मार्क्स का होगा। और फिर बाद बारी आती है आपके ऑप्शनल सब्जेक्ट की, जिसमें ऑप्शनल वन और ऑप्शनल टू, मतलब एक ही पेपर होगा, ऑप्शनल सब्जेक्ट का कोई सब्जेक्ट ले सकते हैं, उसके दो पेपर होंगे और उन दो पेपर में से दो दो पेपर ढाई ढाई सौ नंबर के होंगे, दो सौ पचास, दो सौ पचास। तो इस तरह से पूरा का पूरा मेंस जो होता है सत्रह सौ पचास मार्क्स का आपका मेंस एग्जामिनेशन होता है। और इसी के बाद आपका जब आप इसमें क्वालिफाई कर जाते हैं तो उसके बाद आपका कंडक्ट होता है इंटरव्यू, जिसमें आपको मार्क्स लाने होते हैं। तो इंटरव्यू के बाद इसके बाद फाइनल स्टेज होता है आपका पर्सनालिटी टेस्ट। तो ये पर्सनालिटी टेस्ट देखा जाता है। तो यहाँ पे देखा गया है कितने पर्सनालिटी टेस्ट में तब होगा वो लोग जो लोग मेंस क्वालिफाई करेंगे, उसके लिए यहाँ पर रखा गया है। यहाँ पर जो लोग मेंस में क्वालिफाई करते हैं उन्हीं का इंटरव्यू होता है। अप्रॉक्स जो माना गया है यहाँ पर कि कितना आपको मार्क्स दिया जा सकता है, कितना मार्क्स नहीं दिया जा सकता। सिंपल सी बात है कितने मार्क्स आपको यहाँ मिलेंगे, कितने मार्क्स आपको नहीं मिल सकते। तो ये कंडक्ट कब होगा, जब आप यहाँ पर पूरे के पूरे पेपर को यहाँ पर देखेंगे और पूरा का पूरा पेपर आप मेंस का अच्छे से क्वालिफाई कर पाएंगे तब। और ये जो मार्क्स होते हैं आउट ऑफ टू सेवेंटी फाइव होगा, ठीक है, टू सेवेंटी फाइव से आपको मार्क्स दिए जाएंगे, कितने मार्क्स आपको यहाँ पर मिलते हैं। तो ये हो गया एग्जाम का पैटर्न। फिर बात करते हैं आगे जो दिया गया है यहाँ पर एज के बारे में आप जानते हैं, एज मैंने आपको बता रखी, पहले ही आप देख चुके हैं, पूरे के पूरा एज यहाँ पर कंफर्म आपको कर दिया गया है, ठीक है। तो ये है पूरा का पूरा डिटेल आपका। और देखा गया सुप्रीम कोर्ट की जो फैसला है उसमें क्या कहा गया है, यूपीएससी एस्पायरेंट के लिए ये न्यूज़ है जो द हिंदू में दी गई थी कि इसके ऊपर फैसला भी रोक रखा गया है, फैसला जो होने वाला है उस फैसले को भी देखा जाएगा। तो उसके बाद जब कोई फैसला आएगा फिर यहाँ पे चीज़ें कंडक्ट की जाएंगी। सुप्रीम कोर्ट ने एक ट्यूसडे वर्डिक्ट को कहा कि its judgment plea and filed UPSC aspirant whole attempt is correct to civil services, जिसमें बात की गई है। और एस एस वी राजू जो solicitor general, additional solicitor general है, उन्होंने इंटरवेन किया only if government policy was arbitrary uninformed capricious, तो इसकी बात हुई है। तो ये supreme court hold the order UPSC aspirant के लिए, तो इस न्यूज़ की वजह से अभी रुका हुआ है। जैसे ही नोटिफिकेशन आता है हम आपके सामने नोटिफिकेशन लेकर आएंगे, पूरी पोस्ट के डिस्क्रिप्शन के साथ पूरा सिलेबस डिस्क्राइब करेंगे। तब तक के लिए जुड़े रहिए यूपीएससी की इस सेट पर और यूपीएससी के चैनल को सब्सक्राइब करिए जिसका नाम है UPSC Adda.
जिससे आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिलती रहेगी, सारी जानकारियाँ आपकी यूपीएससी एग्जाम रिलेटेड और जो जो अपडेट होंगी हम आपको देते रहेंगे। तो चैनल को लाइक कर लें, सब्सक्राइब कर लें।